सो गाइस, पिछली वीडियो में हम लोगों ने देखा था कंपाउंड ऑपरेटर को। आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कंट्रोल ऑपरेटर्स को। कंट्रोल ऑपरेटर्स भी बहुत टाइप्स के होते हैं। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे सिर्फ if else, if else, else if test condition को। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि इसका यूज़ कहाँ पे करते हैं हम लोग। तो फ्रेंड्स, ये इफ़ इस सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इफ़ इस स्टेटमेंट की। तो सबसे अब मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ अपने प्रोग्राम में। अब देखिए, इसमें हम लोग इफ़ स्टेटमेंट का यूज़ हम लोग कहाँ पे करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग, मैं बता देना चाहता हूँ कि इफ़ स्टेटमेंट का यूज़ हम लोग वहाँ पे करते हैं जहाँ पे हम लोग को कंडीशन को चेक करना होता है, दो कंडीशन को ट्रू करना होता है या फॉल्स, या उसको चेक करना होता है कि वो ट्रू है या फॉल्स। एज एग्जांपल आप लोग मान लीजिए कि कोई दो वेरिएबल के वैल्यूज़ हैं, उसको इक्वल है या इक्वल नहीं है, उसको चेक करने के लिए हम लोग इफ़ इफ़ स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं। दो कोई नंबर है, मान लीजिए वो नंबर कुछ भी हो सकता है, इंटीजर नंबर, इंटीजर वैल्यू, उसको चेक करने के लिए हम लोग इफ़ स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं। तो चलिए इसको, इसके सिंटैक्स को देखते हैं, इसको कैसे हम लोग अपने प्रोग्राम में यूज़ करते हैं। तो गाइस, इफ़ स्टेटमेंट का कुछ सिंटैक्स इस, इस टाइप से होता है। हम लोग अपने प्रोग्राम में Arduino programming में इफ़ स्टेटमेंट को इस टाइप से लिखते हैं। अब चलिए हर एक लाइन का मतलब समझते हैं कि क्या होता है। तो इस इफ़ स्टेटमेंट लिखने के लिए सबसे पहले हम इफ़ लिखेंगे, उसके बाद पैरेंथेसिस के अंदर हम लोग अपने कंडीशन को टेस्ट करेंगे। उसके बाद हम लोग कर्ली ब्रैकेट देंगे, ओपन कर्ली ब्रैकेट और क्लोज कर्ली ब्रैकेट। उसके अंदर हम अपने स्टेटमेंट को लिखते हैं। अब चलिए प्रोग्राम में हम लोग इसे कैसे लिखते हैं इसको समझते हैं। तो मान लीजिए मैं कोई दो नंबर को चेक कर रहा हूँ इफ़ स्टेटमेंट में, तो उसको कैसे लिखूँगा मैं। मान लीजिए मैं इफ़ स्टेटमेंट बना रहा हूँ, उसके अंदर मैं कंडीशन को चेक करूँगा, इफ़ टेन इक्वल टू टेन। तो इस केस में क्या होगा, अगर दस बराबर होगा दस के, तो हम इसके स्टेटमेंट में हम कुछ भी लिख सकते हैं। एज एग्जांपल मान लीजिए आप लोग सिंपल सा एग्जांपल ले लेते हैं, डिजिटल राइट एलईडी हाई। तो कुछ इस तरीके से हम लोग अपने प्रोग्राम में स्टेटमेंट को लिख सकते हैं चेक करके। अब इसको दूसरे तरीके से समझते हैं। मान लीजिए अब If ten is not equal to nine. अब इस केस में क्या होगा, हमारा जो प्रोग्राम है वो कंडीशन को चेक करेगा। अगर दस नौ के बराबर नहीं होगा तब हमारा जो ये स्टेटमेंट को रन कर देगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि ये आपको इफ़ स्टेटमेंट समझ में आया गया होगा। अब चलिए हम लोग अगला चलते हैं If else स्टेटमेंट की तरफ। तो if if else statement को हम लोग कैसे लिखते हैं अपने प्रोग्राम में। अभी हम लोगों ने देखा इफ़ स्टेटमेंट को, अब हम लोग देख रहे हैं If else स्टेटमेंट को। तो if else statement statement हम लोग कैसे लिखते हैं अपने प्रोग्राम में। तो सबसे पहले मैं पिछले एग्जांपल से ही ले रहा हूँ। हमने पिछले एग्जांपल में लिखा था if ten is not equal to nine तो डिजिटल राइट एलईडी जो है हाई हो जाएगा। और अगर हम लोग एल्स स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं तो इस प्रोग्राम में आगे लिखेंगे हम लोग एल्स। अब इसको हम लोग यहाँ से भी कर्ली ब्रैकेट दे सकते हैं और नीचे से भी हम लोग इसके इंटर मार्कर भी हम लोग कर्ली ब्रैकेट दे सकते हैं। तो चलिए इंटर मार्कर दे देते हैं। अब इसके अंदर हम लोग दूसरा स्टेटमेंट लिख सकते हैं। मान लीजिए digital digital write LED LED low. इस इस केस में क्या होगा कि हम लोग पहले एग्जांपल में देखा था if ten is not equal to nine, अगर दस बराबर नहीं होगा नौ के, इसमें कंडीशन चेक करेगा हमारा प्रोग्राम, तो ये जो डिजिटल राइट एलईडी जो है हाई कर देगा। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो तो फिर हमारा जो प्रोग्राम है डिजिटल राइट एलईडी को जो है लो कर देगा। तो फ्रेंड्स ये था हमारा If else statement. अब हम लोग को कभी ऐसे प्रोग्राम में ज़रूरत पड़ती है, मान लीजिए बहुत सारे कंडीशन को चेक करना होता है, तो हम लोग क्या करते हैं, तो उस केस में हम लोग Else-if का इस स्टेटमेंट का यूज़ करते हैं। तो चलिए इसको हम लोग अपने प्रोग्राम में कैसे लिखते हैं उसको समझते हैं। तो गाइस चलिए अब हम लोग अपने Else-if स्टेटमेंट को समझते हैं, ये कैसे काम करता है। तो गाइस यहाँ आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं इसका जो Else-if स्टेटमेंट को लिखने का जो सिंटैक्स है, जो उसका तरीका है लिखने का, कुछ इस प्रकार लिखा जाता है। इसमें हम लोग मल्टीपल कंडीशन को चेक करते हैं। मान लीजिए आपके हमारे पास प्रोग्राम में बहुत सारे कंडीशन को चेक करना है, तो उसमें हम लोग उस कंडीशन में हम लोग Else-if का इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैंने आप लोग को पहले एग्जांपल में बताया कि इफ़ टेस्ट कंडीशन को हम लोग इस पैरेंथेसिस के अंदर हम लोग अपने कंडीशन को चेक करते हैं, लेकिन हमारे पास मल्टीपल स्टेटमेंट मल्टीपल कंडीशन है, तो उस स्टेटमेंट उस कंडीशन में हम लोग कैसे चेक करेंगे। तो कंडीशन नंबर वन हो गया ये। अब हम लोग फिर से करली ब्रैकेट के बाहर आएंगे, उसके बाद फिर हम लोग दूसरे कंडीशन को चेक करेंगे। तो सबसे पहले उसके बाद लिखेंगे Else-if, उसके बाद फिर हम लोग पैरेंथेसिस देंगे, उसके बाद टेस्ट कंडीशन टू लिखेंगे, यानी कि इसमें दूसरे कंडीशन को हम लोग चेक करेंगे। उसके बाद फिर हम लोग करली ब्रैकेट के अंदर हमारे स्टेटमेंट को लिखेंगे। उसके बाद फिर हम लोग को अगर तीसरा स्टेट तीसरा कंडीशन को चेक करना है तो हम लोग फिर से Else-if लिखेंगे। उसके बाद पैरेंथेसिस के अंदर हम लोग अपने तीसरे कंडीशन को चेक करेंगे। और बहुत सारे केस में क्या होता है कि हम लोग को डिफ़ॉल्ट में कुछ वैल्यू प्रोवाइड करनी होती है प्रोग्राम में, तो उस कंडीशन में हम लोग Else-if में हम लोग डिफ़ॉल्ट का भी स्टेटमेंट का इस्तेमाल करते हैं। तो जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर नीचे आप लोग देख सकते हैं, डिफ़ॉल्ट मैंने यहाँ उसके बाद करली ब्रैकेट के अंदर मैंने स्टेटमेंट लिखा है। तो अब चलिए हम लोग एक प्रोग्राम से समझते हैं कि ये कैसे काम करेगा। तो मान लीजिए मैं एक वेरिएबल बना रहा हूँ, इंटीजर वेरिएबल इंट ए में मैंने असाइन कर दिया है टेन। दूसरा वेरिएबल मैं, मैं बना रहा हूँ बी नाम से, तो इंट बी में मैंने असाइन किया है फाइव असाइन कर देता हूँ। अब चलिए हम लोग एक एलईडी को डिफ़ाइन करता हूँ। तो int LED equal to three. इस एलईडी वाले में क्या होगा, हम लोग कमेंट में मैं लिख लेता हूँ। इसमें क्या होगा, int LED equal to three मतलब कि हम लोग एक मान लीजिए आर्डिनो में जो पिन नंबर थ्री है उसमें मैं एक एलईडी को इनपुट मतलब उसमें आउटपुट शो करने के लिए मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो अब चलिए इसमें प्रोग्राम में हम लोग लिखते हैं। मान लीजिए हम लोग को लिखना है कंडीशन नंबर वन में चेक करना है, if A equal to B, अगर ए बराबर होगा बी के तो हम लोग इसमें एलईडी को हाई करना चाहते हैं। Digital write LED LED high. अब मान लीजिए हम हम लोगों के पास दूसरा कंडीशन है, दूसरे कंडीशन को चेक करना है तो हम लोग लिखेंगे Else-if. अब दूसरे कंडीशन की तरफ बढ़ते हैं, else if A is not equal to B. अब इस कंडीशन में क्या होगा, कंडीशन को हमारा प्रोग्राम चेक करेगा। अगर ए बी बराबर, ए जो है बी के बराबर नहीं होगा तो इसमें हम लोग कुछ भी स्टेटमेंट लिख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। इसी तरीके से हम लोग तीसरे कंडीशन में भी हम लोग यहाँ कुछ स्टेटमेंट लिख सकते हैं। एज एग्जांपल आप लोग मान लीजिए अगर इस कंडीशन में, तीसरे कंडीशन में हम लोग लिख सकते हैं ए जो है बी से छोटा होगा, तो इसमें हम लोग अपने प्रोग्राम के स्टेटमेंट में कुछ अलग से स्टेटमेंट दे सकते हैं। इन सब के बावजूद अगर ये तीन कंडीशन जो हमने दिया है, अगर इसमें कोई मैच नहीं हुआ तो हम लोग अपने प्रोग्राम को डिफ़ॉल्ट मोड पर भी रख सकते हैं। मान लीजिए एलईडी को एज ए हाई रख सकते हैं, मान लीजिए ऑलवेज़ हाई रखना है। ये तो हो गया हमारे टेस्ट कंडीशन को चेक करने के लिए, जब कंडीशन चेक होगा। और अगर ये तीनों कंडीशन में से हम हमारे जो प्रोग्राम को कुछ नहीं मिला, मतलब कंडीशन सब में फॉल्स हुआ, तो हम एज एग्जांपल इसको मान लीजिए एलईडी को हाई रख सकते हैं डिफ़ॉल्ट में। तो digital digital write LED high, या नहीं तो मैं इसको लो भी कर सकता हूँ, डिफ़ॉल्ट वैल्यू में ये लो रहेगा। इसका मतलब ये हुआ कि जो हमारा जो जैसे हम आर्डिनो में प्रोग्राम अपलोड करेंगे इसको लिखकर, उसके बाद फिर जैसे प्रोग्राम रन होगा तो हमारा एलईडी जो है वो लो रहेगा डिफ़ॉल्ट में। उसके बाद हमारा जो प्रोग्राम ये चेक करेगा, अगर इसको कोई भी कंडीशन ट्रू होगा तो इस इसके बेस पे वो रिएक्ट करेगा, या नहीं तो फिर वो डिफ़ॉल्ट वैल्यू पे चलाएगा। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।